दोस्तों, चीन ढह रहा है। कुछ लोग कहते हैं ना कि चीन जितनी तेजी से बढ़ा है उतना ही तेजी से ढहेगा, यानी चीन का बुरा दिन शुरू हो गया। और कुछ लोगों का एक कहावत आपने सुना होगा कि जब भी बढ़नी हो जिंदगी में तो आराम से धीरे धीरे बढ़ो, यानी अगर अच-, आपने अचानक मुंह में अधिक खाना खा लिया ना तो आपको नुकसान कर देगी, आपको खाना धीरे धीरे खाने चाहिए। तो जब कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो अचानक खूब अमीर हो जाते हैं, चाहे वो दो नंबर से हो चाहे एक नंबर की कमाई से, अंत में क्या होता है उनकी एक दो पीढ़ी के बाद वो भिखारी बन जाते हैं। China की आज वही स्थिति है। इन्होंने क्या किया, खूब दनादन पैसे को खाया। अब देखिए हुई क्या है दोस्तों, पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ, वीडियो को ध्यान से देखिए। तो आप जो स्क्रीन पर वीडियो देख रहे हैं ये चीन की राजधानी बीजिंग की है। यहाँ पे ऐसा भयानक बाढ़ आया। अब आपको ये लग रहा होगा कि कोई नदी का पानी ऊपर उठ गया है, तो बिल्कुल नहीं। क्या नाले की पानी का बहाव है? बिल्कुल नहीं। क्या न-, बारिश का बहाव ऐसा है? तो ये भी नहीं है भाई। ना नदी का पानी उठा है, जैसे हमारे यहाँ यमुना गंगा का ना पानी उठता वैसे ऊपर नहीं उठी है, ना ही नाले की बहाव है ये, ना ही पानी का रोक टोक है। आप पूछिएगा ऐसा क्या है, तो आपको मैं बता दूं कि प्रकृति से खिलवाड़ बहुत बड़ी हानिकारक चीज है। चाहे आपने भी Dubai को देखा होगा या चीन को। अब चीन में हुई क्या है सो आपको मैं बताता हूं। चीन जब 20 सालों से लगातार अमीरी की ओर दे-, बढ़ता जा रहा और इस अंधाधुंध बढ़ोतरी में इन्होंने सबसे ज़्यादा अपने यहाँ कुछ बढ़ाया तो इंफ्रास्ट्रक्चर और बिल्डिंग के मैन्युफैक्चरिंग। इन्होंने इतने बिल्डिंगें बनाई और ख़ास करके इनके यहाँ खेती को इन्होंने खूब ध्यान दिया। भैया सेब चालीस रुपये किलो, अनार तीस रुपये किलो, दुनिया में अंधे सस्ता सामान भरने के चक्कर में इन्होंने खूब अंधाधुंध खेती किया। और उसके लिए उपयोग क्या किया चीन ने, जमीन के नीचे के पानी। हमारे देश में भी कहा गया ना कि मोटर पर प्रतिबंध लगाओ, चापाकल का पानी या फिर कोई भी चीज़ का पानी का दुरुपयोग मत करो। हमारे लोग उसे नहीं समझते। इस वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखिए। चीन ने लगातार 20 सालों तक जमीन के नीचे के पानी निकाले, उन्होंने खेती किया, टेक्सटाइल को दिया, कपड़े उद्योग को सबसे ज़्यादा दिया। उसके बाद उन्होंने बिल्डिंग मैन्युफैक्चरिंग में सबसे ज़्यादा खर्चा किया है। अब उससे हुआ ही क्या कि जमीन के नीचे पानी खत्म हो गई। अब जमीन के नीचे पानी खत्म होने से जमीन नीचे दबता गया। और ये मैं नहीं, ये वैज्ञानिकों ने कहा कि चीन के पास पहले तो नीचे जमीन में पानी चल खत्म हो गई, ऊपर से जमीन के ऊपर इतनी ऊंची ऊंची और भयानक भारी भारी बिल्डिंग बनने के कारण धंस चुका है जमीन। जिसके कारण एक और उदाहरण दिया है कि अभी अमेरिकन साइंटिस्टों ने अमेरिका को एक चेतावनी दिया है कि अमेरिका का जो न्यूयॉर्क है वो हर साल लगभग एक इंच जमीन में धंस जाता है। उसका कारण है कि वहां जमीन से पानी नहीं निकला है, बल्कि जमीन में इतनी ज्यादा बिल्डिंगें बना दी गई कि वजन से वो धंस रहा है। उसी प्रकार से बीजिंग, एक तो ऊपर से वजन है और नीचे से। अब हुई क्या, जब बारिश आती है तो नदी का पानी केवल लेवल में आता है, ऊपर नहीं, ऊपर नहीं, लेवल, लेवल में आया है, तो ये स्थिति है। और समस्या की बात यह है दोस्तों कि चीन के बीजिंग में एक करोड़ लोग, अभी एक करोड़ लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया गया है। और China के साइंटिस्टों ने, अंतर्राष्ट्रीय साइंटिस्टों ने, कई विशेषज्ञों ने, पर्यावरण विभाग ने एक चीज की चेतावनी दी है कि अगर अब भी China नहीं सुधरा तो क्या होगी कि China में आने वाला समय में 10 करोड़ लोगों को शहरों से स्थानांतरण करना होगा। यानी कि जिन लोगों ने गांव छोड़ करके शहर में बिल्डिंग लिया, अब उन्हें वापस गांव जानी होगी। लेकिन समस्या की बात यहीं समाप्त नहीं होती। अब China को एक चीज की और चेतावनी वैज्ञानिकों ने दे दिया कि धरती के नीचे अब तुम पानी जैसे पहुंचाना पहुंचाओ, लेकिन अब धरती के नीचे पानी पहुंचाना संभव, क्योंकि एक तो आपने पूरी बिल्डिंग दब भस दी, ऊपर से बिल्डिंग का वजन करने से आपकी ज़मीन धंस चुकी। अगर आप ज़मीन के नीचे पानी ले भी जाना चाहते भैया, तो ज़मीन में पानी नीचे खाली नहीं रहा, आपकी ज़मीन बैठ चुकी है, अब ज़मीन में पानी भरेगा कहाँ, और अब ज़मीन उठेगा तो है नहीं। इसीलिए इसी को कहते भैया कि किसी भी प्रकृति से खिलवाड़ मत करो। और यही चीज़ Dubai ने किया। हर साल हर साल जब मौसम मूड करता था तो एक इन, मानव निर्मित बारिश करवा देता था, आर्टिफिशियल बारिश करवा देती थी। आज क्या हुआ, Dubai की स्थिति आप देख लीजिए। इसीलिए भारत के भी लोगों से मैं एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि पानी का सदुपयोग करें, पानी का अधिक दुरुपयोग ना करें। जमीन के नीचे अगर आपके घर में मोटर लगी हुई है और आप दिन भर मोटर में नल छोड़ देते तो आप ये मत सोचिए कि ये नल का पानी जो बह रहा है कोई बड़ी बात नहीं, धरती में बहुत पानी। आपको बता दें कि हमसे ज़्यादा पानी वाला चीन था, क्योंकि चीन के पास तिब्बत थी, तिब्बत से हिमालय केवल बर्फीला क्षेत्र, वहाँ से कई नदियाँ निकलती है। ब्रह्मपुत्र जैसे जगहों पर उसके हाथ में हमारा ब्रह्मपुत्र नदी है, चीन चाहे तो उसे रोक सकता है। ऐसे नदियों को रोकने की ताकत रखने वाला चीन पानी कभी डुबाता है तो कभी पानी उसे रुला सुखाता है। इसीलिए आपसे कह रहे हैं कि आने वाले 10 सालों में अभी चीन केवल बाढ़ झेला है। साइंटिस्टों का कहना है कि कभी झील बाढ़ आएगी और अब सूखा भी मार करेगा, यानी चीन का एक हिस्सा जहां सूखा पड़ रहा है वहीं दूसरा हिस्सा बाढ़ आ रही है। आप इस पर क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर कहें। हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही साथ प्रकृति का सम्मान करें और प्रकृति से खिलवाड़ ना करें। कि जब आप प्रकृति से खिलवाड़ करते तो आपको लगता है प्रकृति को जीत ले, लेकिन जब प्रकृति अपने रुद्र रूप में आती है तो फिर आप कहते हैं हाय रे दैया, हाय रे प्रकृति हमारे साथ अन्याय कर दिया। इसीलिए कहते हैं प्रकृति का सम्मान कीजिए और आगे बढ़िए, राष्ट्र को भी बढ़ाइए और प्रकृति का भी सम्मान कीजिए। और आप इस वीडियो पर क्या कहना चाहते हैं जरूर कहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय सिया राम।